Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics में नेक्स्ट लेक्चर और चैप्टर हमारा क्या चल रहा था, pharmaceutical dosage form. Different different types की डोजेस हम लोग पढ़ रहे थे और प्रेजेंट टाइम पे जो हमारी dosage form चल रही है वो कौन सी चल रही है, topical preparation, यानी कि बॉडी के ऊपर लगाई जाने वाली प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं हम लोग, जहां हम लोग ऑइंटमेंट और क्रीम के बारे में पढ़ चुके हैं और अगर उसको अच्छे से पढ़ लिया है तो paste फिर बहुत ज्यादा हलवा लगेगा, खा लोगे एकदम से, ठीक है ना, टेस्टी हलवा लगने वाला है। स्टार्ट करें paste को। paste हम सबको पता है क्या होता है। paste जैसे कि अपना टूथपेस्ट होता है, है ना, और टूथपेस्ट के अंदर ही कुछ मेडिकेटेड आते हैं जिनमें दवाइयां होती है दांतों के लिए, ठीक है। तो paste एक आइडिया लग गया क्या होता है हमारे पास। तो स्टार्ट करते हैं बेटा, क्या बोल रहा है ये, तो paste के बारे में समझे जरा। Pharmaceutical paste, pharmaceutical paste यानी कि दवाइयों वाले paste are semi solid dosage form. Mark कर लेंगे इस चीज को, कैसे है ये, सेमी सॉलिड है, पूरे सॉलिड भी नहीं है, पूरे लिक्विड भी नहीं है, ठीक है ना। That contain one और मोर ड्रग्स, इसके अंदर एक एक से ज्यादा ड्रग्स हो सकती हैं, कुछ एडिटिव्स हो सकते हैं और जिसका पर्पस टॉपिकल एप्लीकेशन है। paste जरूरी नहीं कि हम लोग ब्रश ही करें, हाथों पे भी लगा सकते हैं, ऐसे paste भी आते हैं, ठीक है। The term applied to ointment, ये जो paste है ये ऑइंटमेंट के ऊपर ही टर्म लग जाता है, लेकिन which contain high percentage of insoluble solid 20 to 50%। जब ऑइंटमेंट में इनसॉल्युबल सॉलिड का परसेंटेज बढ़ा दिया जाता है, जब सॉलिड बढ़ेगा तो गाढ़ा हो जाएगा एकदम से। paste देखा ना, टूथपेस्ट कैसा होता है, बहुत ज्यादा टाइट होता है, ठीक है। तो जब high percentage of insoluble solid, जब इनसॉल्युबल सॉलिड का कंसंट्रेशन हम इस ऑइंटमेंट में बढ़ा देते हैं तो वही ऑइंटमेंट हमारा paste कहलाता है फिर, ठीक है ना। Which are finally disperse into suitable vehicle. जो इनसॉल्युबल सॉलिड है वो एक खास तरह के सूटेबल व्हीकल, व्हीकल समझते हो, बेस कहते हैं जिसे हम लोग, उसमें डिसॉल्व होते हैं। As they contain larger amount of finely disperse solid so they are thicker and stiffer. अब एज दे कंटेन, क्योंकि जैसे कि इसके अंदर ज्यादा मात्रा में डिस्पर्स सॉलिड होते हैं इसलिए थिक होते हैं, मोटे होते हैं और स्टिफर होते हैं, हार्ड होते हैं, है ना। टूथपेस्ट देखा कितना गाढ़ा गाढ़ा हार्ड टाइप का होता है, ठीक है। Paste form protective coating, coating के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग, and mainly used as antiseptic, है ना, प्रोटेक्टिव और स्मूथिंग ड्रेसिंग, खासकर ड्रेसिंग वगैरह जो रहती है जिससे कि बॉडी पे जहां लग जाए तो वहीं के वहीं बना रहे चोट वोट के ऊपर, तो वहां पे paste का इस्तेमाल होता है ज्यादातर। paste एडहेयर, एडहेयर मतलब चिपक जाते हैं वेल टू स्किन, स्किन पे बहुत अच्छे से paste बहुत अच्छे से स्किन पे चिपक जाते हैं। And are benefit in treatment of chronic lesions, lesions होते हैं जख्म, जो स्किन वगैरह पे बहुत पुराने क्रोनिक जख-, जख्म टाइप होते हैं, पुराने टाइप के होते हैं, खतरनाक टाइप के होते हैं, जहां पे लगातार दवाई का रहना जरूरी है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, जिंक ऑक्साइड paste. एक एग्जाम्पल पक्का याद रखेंगे, जैसे मैं हमेशा कहता हूं डेफिनेशन और साथ में एक एग्जाम्पल अगर आप कर लेते हैं तो आपका एक नंबर सॉलिड हो जाता है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स बात करें तो कैरेक्टरिस्टिक्स में वही सारी बातें लिखनी होंगी। paste are stiffer, थोड़े से हार्ड होते हैं, स्टिफ होते हैं compare to ointment, compare to any other semi solid dosage form. यहां पर इसने सभी से कंपेयर करवा दिया।
paste स्टिफर होते हैं, चाहे हम ऑइंटमेंट की बात करें, क्रीम की बात करें, चाहे जेल की बात करें, such as ointment and creams, hence they remain stable at site of application. क्योंकि स्टिफर हैं, ज्यादा गाढ़े हैं, हार्ड हैं, इसीलिए जहां अप्लाई कर दिया जाता है वहीं के वहीं बने रहते हैं, वहां से हिलते नहीं है। Because of high powder content, क्योंकि इसके अंदर पाउडर की मात्रा ज्यादा होती है, paste आर पोरस, ये पोरस होते हैं, इनके अंदर छेद होते हैं बहुत सारे, ठीक है ना। Hence perspiration can escape, perspiration मतलब लगा दिया तो इसके अंदर से जो पसीना वगैरह है या एयर वगैरह है वो इजीली क्या करेगी, स्किन में से एस्केप कर सकती है। They do not interfere with the non infected area of the skin. मान लो तुमने स्किन पे लगाया और जहां पे इंफेक्शन था वहां तो लगा ही लगा, और दूसरी जगहों पे भी लग गया जहां पे स्किन इंफेक्टेड नहीं है, तो वो उस एरिया को ये अफेक्ट नहीं करती है। जहां पे स्किन हमारी सही है उस एरिया पे कोई असर नहीं डालती है। These are considerably less greasy, ये कम ग्रीसी होते हैं, ग्रीसी का मतलब समझ रहे हो आप, ठीक है, when compare to ointment. Ointment के कंपैरिजन में ये लेस ग्रीसी है, मार्क कर लेंगे बेटा, वन मार्क्स क्वेश्चन बन सकता है। They are mostly applied over moist lesions, generally ये ऐसे जख्म जिनके अंदर से कुछ गीला गीला सा निकलता है, वही अंदर का फ्लूइड निकलता है, उनके ऊपर अप्लाई किए जाते हैं, as they possess good adhesive property towards the skin, ठीक है ना, स्किन से अच्छे से चिपक जाते हैं, इसीलिए जहां पे स्किन से कुछ निकल रहा होता है, जख्म ऐसे होते हैं जिनमें से कुछ लिक्विड सा निकल रहा होता है, तो उसको पूरा वो दबा के रखते हैं, छुपा लेते हैं। Most of the paste are unsuitable for treating scalp condition. अब जब paste को स्काल्प मतलब खोपड़ी यहां लगाया जाए तो उसके लिए सूटेबल नहीं होते हैं, क्यों? Because they are difficult to remove from hair, क्योंकि ये बालों में चिपक जाते हैं ना, तो बालों से फिर छुटाना इन्हें बड़ा मुश्किल काम होता है, इसीलिए उसके लिए सूटेबल नहीं माना जाता है। अब हम यहाँ बात कर लें paste और ऑइंटमेंट के डिफरेंस की। बेटा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं तुम्हारे, ठीक है ना, इनको अच्छे से पढ़ के जाएंगे, करके जाएंगे। इट इज वाटर बेस्ड, ये ऑयल बेस्ड होता है। Contain large amount of finely divided powder, तभी तो ये ज्यादा हार्ड और स्टिफर होते हैं। Contain less amount of finely powdered solid, ठीक है ना, इसके अंदर अमाउंट कम होता है जो इसका, आ, सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं। लेस ग्रीसी, मोर ग्रीसी, ठीक है ना, ग्रीसी देन paste. ये स्टिफ और थिक होता है, ये सॉफ्ट होते हैं, है ना, सारे जो ऊपर पढ़ा हमने वही सारा डिफरेंस में क्रिएट हो गया। More viscous than ointment, less viscous, ये ज्यादा गाढ़े हैं। लेस पेनेट्रेटिंग देन ऑइंटमेंट, ये उतना अच्छा स्किन के अंदर पेनेट्रेट नहीं कर सकते हैं, घुस नहीं सकते हैं, लेकिन ये ज्यादा इजीली स्किन के अंदर घुस जाते हैं। स्लोली एब्जॉर्ब होते हैं, ये रैपिडली एब्जॉर्ब हो जाएंगे इसके कंपैरिजन में। Does not spread more easily, ये इजीली स्प्रेड हो जाते हैं। हाथों पे लगाएंगे तो paste क्या है, जल्दी से फैलता नहीं है, लेकिन ऑइंटमेंट इजीली हाथों में फैल जाएगा, मतलब हमारी स्किन पे इजीली फैल जाता है। हाथ मतलब हाथ उदाहरण दे दिया, कहीं भी हमारी बॉडी में जहां स्किन है। क्लियर है बातें, डिफरेंस क्लियर हो गया।
आगे आते हैं। नाउ डिफरेंस बिटवीन paste और क्रीम, वो ऑइंटमेंट की बात थी, अब क्रीम की बात कर लें तो क्या डिफरेंस है। Physical density of paste is mostly greater than the physical density of cream. Obviously बात है, क्योंकि ये ज्यादा इसके अंदर पाउडर पाया जाता है तो पहला डिफरेंस तो सेम ही रहेगा, क्योंकि इसके अंदर फाइनली डिवाइडेड पाउडर की मात्रा ज्यादा है, सॉल्यूट ज्यादा है, तो ये ज्यादा डेंस होते हैं, इनकी डेंसिटी ज्यादा है। The various kind of paste are mostly sticky but most of the creams are non sticky. Paste कैसे होते हैं? स्टिकी होते हैं, चिपक जाते हैं ना स्किन से अच्छे से। ये क्रीम जो है स्किन से चिपकती नहीं है, ऐसे छुटाओ हाथ से छुट जाएगी फिर easily. We can easily spread cream than paste, वो अलग ऑप्शन आ गया। क्रीम को इजीली पूरी स्किन पे फैला करके लगा सकते हैं, बट paste को नहीं लगा सकते because physical density of cream is less than the physical density of paste, क्योंकि इसकी फिजिकल डेंसिटी कम है, जिसकी वजह से क्योंकि ज़्यादा हार्ड और विस्कस होता है तो paste को लगाना पूरे बॉडी पे लगाने के लिए ज़्यादा लेना पड़ता है, तब जाकर के पूरी बॉडी पे लगता है। क्रीम थोड़ी सी ले लो, लगा दो, फैल जाती है। क्लियर हो गया। नाउ टाइप्स ऑफ paste की बात कर लें तो टाइप्स ऑफ paste में कौन, based on type of base used in formulation paste are classified as follows. Fatty paste, ठीक है ना, this formulation consist of fatty और ऑयलिजिनस बेसेस। बेटा उम्मीद कर रहा हूं अब बेस समझ में आ रहा होगा। ऑयलिजिनस बेस होगा यानी कि हाइड्रोकार्बन बेसेस होंगे, तो फैटी हो गया। Example zinc oxide paste. Aqueous gel paste, these are prepared with water miscible bases. किस प्रकार का बेस इस्तेमाल हो रहा है तो यहां लिख लोगे बेस्ड ऑन द टाइप, लिखा भी हुआ है based on the type of base, कौन सा बेस इस्तेमाल हो रहा है उसी के आधार पे हम लोग paste का नाम रख देते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या, सोडियम हाइड्रोक्सीमिथाइल सेलुलोज paste या titanium dioxide paste. Hydrocolloid paste, this preparation consist of hydrocarbon bases. इसमें क्या है, हाइड्रोकार्बन बेसेस होते हैं। Toothpaste, zinc oxide gelatin paste, medicated paste, non medicated paste, सब इसी के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। अब बेसेस यूज्ड फॉर paste, कौन कौन से बेसेस इस्तेमाल होते हैं, वही चार बेसेस हैं, हाइड्रोकार्बन बेस, ठीक है, वो चार हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, मैंने इसलिए कहा था वहां पढ़ लोगे तो यहाँ पे इजीली समझ में आएगा। अब यहाँ पे मैंने एक चीज क्या कर दी है, आपको एक चीज दे दी है जो आपको आसानी रहेगी। Name of the preparation, example है compound zinc paste, compound zinc and salicylic acid paste, coal tar paste, di, uh, dithranol paste, aluminium paste, ठीक है ना, ब्रिटिश फार्माकोपिया, बीपी, बात समझ में, ब्रिटिश फार्माकोपिया, बात समझ में आ रही है। अब इसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट कौन होगा, जिंक ऑक्साइड, बेस क्या है, सॉफ्ट पैराफिन, यूज क्या है, एक्जिमा, सोरियासिस। तो कोई भी एक एक दो दो याद कर लोगे। जैसे इसके एग्जाम्पल में जिंक paste को याद किया, इसका इंग्रेडिएंट, बेस कौन सा है, यूज कौन सा है, ठीक है, तो आसानी हो जाएगी। कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। जब हम लोग क्या हाइड्रोकार्बन बेस का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये paste है एक्चुअली, तो paste को paste में लिखना होगा जहां की paste के बारे में बात आएगी। तो जो कोई भी दो पसंद हो तुम्हें इजीली याद कर लोगे। इसी तरीके से नंबर टू की बात करें हम लोग, तो यहाँ पर क्या है, water miscible, water miscible bases include emulsifying ointment, हम सबको पता है ये बात, पढ़ चुके हैं पहले चैप्टर ऑइंटमेंट में हम लोग। इसमें क्या है, रिसोर्सिनल और सल्फर paste, बीपीसी बेस क्या है, emulsifying ointment, treatment of dandruff. Zinc और कोलतार paste, इमल्सिफाइंग वैक्स, एक्जिमा के लिए, ठीक है ना। कोई भी एक एक दो दो एग्जांपल यहाँ पे तौर पे याद कर लो, ये एक तरह से एग्जांपल है। और वाटर मिसिबल बेस, इन बेस में वही लिखना है अगर आ जाता है paste के बेस में, जो हम लोगों ने ऑइंटमेंट में पढ़ा था। बाद बाकी ये क्या है, paste के कुछ एग्जाम्पल दे दिए मैंने। इसी तरीके से वाटर सॉल्युबल बेसेस, ये किससे, पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल से प्रिपेयर किए जाते हैं। वाटर सॉल्युबल डेंटल paste, इसके अंदर बेस क्या होता है, neomycin sulphate, sterilising infected root canal, जो रूट कैनाल होती है, दांतों की जड़ होती है, उसको ठीक स्टरलाइज करने के लिए। ट्राईएमिसिनोलोन, ट्राईएमिसिनोलोन डेंटल paste, ठीक है ना। एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, एंटी इंफ्लेमेटरी इसका काम होता है। तो बेटा ये एग्जांपल्स हैं, एग्जांपल आप चाहो तो याद कर लेंगे, कोई एक एक दो दो एग्जांपल याद कर लेंगे क्योंकि एग्जांपल हमें देने होते हैं, या फिर अगर बेस और यूज ना याद करो तो एटलीस्ट एग्जांपल ये पार्ट जरूर याद करेंगे एग्जांपल का। इसके अंदर ये वाला एग्जांपल, ठीक है, इसके अंदर ये वाला एग्जाम्पल, एक एक एग्जाम्पल पक्का याद कर लेंगे। अब बात करें additive used in paste, paste के अंदर कौन कौन से एडिटिव क्या क्या डाला जाता है। तो हम टॉपिकल परसेंटेज इसको याद नहीं करेंगे, हम केवल देखेंगे लिक्विड बेस, साथ साथ में अगर उसका फंक्शन भी याद कर लें तो बेटर है, अदरवाइज कौन क्या क्या होते हैं, लिक्विड बेस होते हैं, फिलर्स होते हैं, रियोलॉजी मॉडिफायर्स होते हैं, डिटर्जेंट होते हैं, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होता है यानी कि एपीआई होते हैं, फ्लेवर्स होते हैं, स्वीटनर्स होते हैं, कलरिंग एजेंट होते हैं, प्रिजर्वेटिव होते हैं। जैसे पहले के लेक्चर में कराता हूँ, इनके दो दो एग्जाम्पल याद कर लोगे, साथ में फंक्शन तो मेरे ख्याल से याद है ही। बेस का काम क्या होता है, जैसे पॉलीओल्स, मोस्ट कॉमनली सॉर्बिटॉल, क्या एग्जांपल आ गया, sorbitol act as humectant, function भी याद हो जाएंगे इसके। Preventing the product from drying out, product को सूखने नहीं देता है base, and preserving the texture and flavour, जो उसका टेक्सचर है, जो बनावट है और जो उसका फ्लेवर है उसको वो खराब होने नहीं देते हैं। खत्म हो गया, ये एग्जाम्पल आ गया सॉर्बिटॉल और ये इसका फंक्शन आ गया, ठीक है ना। फिलर्स एंड एब्रेसिव पढ़ चुके हैं हम लोग, क्या होते हैं fillers and abrasive, various ingredient provide the polishing action. Abrasive क्या काम करता है, घर्षण का काम करता है ना फिलर्स, जैसे टूथपेस्ट होता है उसके अंदर हम लोग क्या डालते हैं, एब्रेसिव डालते हैं, जैसे कि दांत में घर्षण लगता है, बहुत महीन होता है वो और दांत साफ होता है। In white toothpaste these include calcium carbonate, hydrated silica और सोडियम, यानी कि अगर हम बात करें फिलर्स और एब्रेसिव की तो उसमें कैल्शियम कार्बोनेट, हाइड्रेटेड सिलिका और सोडियम बाइकार्बोनेट, ये सब आ जाते हैं। क्लियर है। रियोलॉजी मॉडिफायर, रियोलॉजी क्या होती है, प्रेशर पड़ने पे पतला हो जाएगा, प्रेशर नहीं पड़ेगा तो गाढ़ा हो जाएगा। Used to obtain several properties like the toothpaste must flow easily but not too rapidly from the tube. दबाओगे तो बहुत इजीली निकलेगा लेकिन अपने आप नहीं निकलेगा। टूथपेस्ट को खोल के ऐसे उल्टा कर दो, अपने आप नहीं निकलेगा, दबाओगे तो निकल जाएगा, है ना। आया समझ में? तो वही चीज है, ठीक है ना। इसकी कई सारी प्रॉपर्टी होती है, साफ साफ लिखा है toothpaste must flow easily but not too rapidly, उसको निकलना चाहिए आराम से लेकिन बहुत जल्दी नहीं निकलना चाहिए।
It must break easily without being stringy, easily टूट जाना चाहिए बिना ज्यादा खिंचाव के, लंबा सा खिंचता चला जा रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए। It must sit on the toothbrush without sinking in, है ना, इसको टूथ ऐसा होना चाहिए। रियोलॉजी में क्या है, जब निकाल दिया है तो टूथब्रश के अंदर ना घुस जाए, इतना पतला ना हो, ऊपर ऊपर रहे। This ingredient also use to keep fillers abrasive in suspension, ठीक है, यहां तक याद कर लेंगे, काफी है। क्या काम है इसका, रियोलॉजी मॉडिफायर्स, ये कुछ ऐसे होते हैं। अब इसमें एग्जाम्पल देख लेंगे, इंक्लूडिंग सीएमसी, कैराजीनन, कैराजीनन हो गया, जेंथन गम हो गया, सेलुलोज गम हो गया, ये इसके एग्जाम्पल आ जाएंगे, वो उसका फंक्शन आ जाएगा, ठीक है। डिटर्जेंट काम क्या होता है पता ही, चिपकाने के लिए, साफ करने के लिए। Added to make product foam, अच्छा यहाँ पे दांत वगैरह झाग करेंगे, paste करेंगे तो क्या आएगा, झाग आना चाहिए। When brushing this help dispersion and retention, ठीक है। फॉर्म, प्रोडक्ट फॉर्म, जो फॉर्म आता है, झाग आता है, उसके लिए होता है। S L S sodium lauryl sulphate is most commonly used, mark कर लेंगे, इंपॉर्टेंट हो गया ये डिटर्जेंट। paste के अंदर कौन सा डिटर्जेंट इस्तेमाल होता है, S L S. Active ingredient, जैसे कि सबसे कॉमन हमारे पास एक टूथपेस्ट जो आता है वो क्या है, fluoride can be added to help prevent tooth decay, दांतों को खराब होने से रोकता है, ठीक है ना। देन फ्लेवर, फ्लेवर बहुत सारे हो सकते हैं, स्वीटनर मीठापन लाने के लिए, कलरिंग एजेंट और preservative, sodium benzoate, ethyl paraben, methyl paraben, ठीक है ना। एग्जाम्पल फंक्शन याद नहीं करने कोई बात नहीं, फंक्शन का इसका मतलब तो पता ही है, हम लोग बहुत पढ़ चुके हैं इन सब चीजों को कि डिटर्जेंट क्या काम करेंगे, फ्लेवर क्या काम करते हैं, स्वाद लाने के लिए होता है, ठीक है। एग्जाम्पल यहां से याद कर लोगे, क्लियर है। तो ये इसके क्या हो जाएंगे, एडिटिव यूज्ड इन paste. आगे आते हैं, method of preparation same as ointment, इसको यहां से स्किप कर सकते हो, ठीक है, लेकिन फिलहाल थोड़ा थोड़ा मैंने यहां पर बता दिया है। Paste are prepared by trituration, trituration और फ्यूजन मेथड, ठीक है, जिसको नहीं पढ़ना वो यहां से स्किप करके आगे आ जाए। फिलहाल थोड़ा सा समझ लें यहाँ पे। Trituration method is used when the base is liquid और सेमी सॉलिड, ये वन मार्क्स क्वेश्चन रहेगा तुम्हारा। बेस हमारा लिक्विड या सेमी सॉलिड होता है तब ट्राइट्यूरेशन मेथड का इस्तेमाल होता है। Fusion method is used when the base is semi solid, solid in nature, पिघलाना पड़ता है ना, फ्यूजन में मेल्ट करना पड़ता है। तो ये तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन है कि कब हम याला मेथड इस्तेमाल करेंगे, कब हम याला मेथड इस्तेमाल करेंगे, और चारों में, ऑइंटमेंट में, क्रीम में और paste में किसी में भी क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता क्योंकि मेथड सब में सेम ही लग रहे हैं। अब ट्राइट्यूरेशन मेथड क्या होता है, सेम एज ऑइंटमेंट मैंने यहाँ लिख दिया है, फिर भी थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। यहाँ पर मैंने क्या दिया है, compound zinc paste is prepared by both fusion और ट्राइट्यूरेशन मेथड। यहाँ पे जिंक paste का मैंने उदाहरण ले लिया है, ठीक है। प्रोसीजर क्या है, zinc oxide and starch powder are pass through sieve number 180। यहाँ पर क्या है, जो जिंक पाउडर को हम लोग 180, क्योंकि बहुत महीन पाउडर चाहिए होता है ना, तो 180 नंबर मैश से पास कराएंगे। Soft paraffin is melted on water bath, जो बेस है पैराफिन उसको मेल्ट कराएंगे। Required amount of powder is taken in a mortar, mortar pestle में लेकर के उस पाउडर को जितना लेना है हमें, triturated with little melted base, थोड़ा सा बेस डाल देंगे, लिटिल मेल्टेड पिघला हुआ बेस थोड़ा डालेंगे उसमें, और फिर पेसल चला चला करके Until smooth and gradually rest of the base is added. खूब चला चला के उसे गाढ़ा गाढ़ा स्मूथ सा बना लेंगे, फिर बाद बाकी सारा बेस उसके अंदर ऐड कर देंगे। तो सिंपल है, ट्राइटुरेशन मेथड, फ्यूजन मेथड पिघलाएंगे, ठीक है ना। Zinc and coal tar paste BPC is prepared by fusion method, ठीक है। इसमें हमारे पास दो मेथड है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे फटाफट थोड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूं मैं, जिससे कि क्योंकि फटाफट जानते हैं सब लोग, ठीक है। Zinc and coal tar paste BPC fusion method, BPC पता ना क्या है, बताओ फटाफट, ब्रिटिश फार्मास्यूटिकल कोडेक्स, ठीक है। Method one, the components are melted in decreasing order, पढ़ा था हम लोगों ने, डिक्रीजिंग ऑर्डर में हम मेल्ट करेंगे of their melting point, that is higher MP melting point the substances should be melted first, जिसका हाई है उसको पहले पिघला लेंगे, आ, ठीक है। The medicament is added slowly in the melted ingredients and stirred, stir मतलब हिलाना है, थोरोली अच्छे से until the mass cool down, हिलाते रहेंगे जब तक कि मास पूरा ठंडा ना हो जाए। दूसरा मेथड क्या है, all the component are taken in sub divided state and melted together, सबको एक साथ ले लेंगे और एक साथ पिघला देंगे, ठीक है। तो ये पढ़ चुके हैं हम लोग पहले। इवोल्यूशन के वही तरीके हैं, हम उसका पीएच चेक करेंगे, पीएच मीटर की हेल्प से विस्को, विस्कोसिटी चेक करेंगे, स्किन पर इरिटेशन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये सब चेक करेंगे, तो इवोल्यूशन किया जाता है इनका, ठीक है ना। ये इनका फिर उनका स्टेबिलिटी वगैरह तमाम चीजें होती हैं, वो सब भी चेक किया जाता है, लेकिन मेन दो तीन जो देने होते हैं एग्जाम्पल के लिए वो दे सकते हो, ठीक है। अब paste, ठीक है, इवोल्यूशन हो गया हमारे पास, ओके, और ये लेक्चर हमारे पास खत्म हो गया। छोटा सा लेक्चर था ये, paste में कुछ बहुत ज्यादा नहीं था। तो दो तीन चीजें जो हमेशा करनी होती है, एडवांटेज डिसएडवांटेज, ठीक है ना, डिफरेंस, डिफरेंस क्या है, उसके बाद क्या कहते हैं, अ, इसका प्रिपरेशन मेथड क्या है, बेस, बेस प्रिपरेशन मेथड, ये सभी में कॉमन रहने वाला है। तो एक इसीलिए ऑइंटमेंट मैंने काफी बड़ा लेक्चर बना था मेरा वो, क्योंकि उसमें सारी बातें मैंने अच्छे से क्लियर कर दी थी, ठीक है। तो paste में कुछ ज्यादा खास नहीं है यहाँ पर, छोटा सा लेक्चर था ये। तो करना क्या बेटा, पढ़ाई करनी है अच्छे से, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है, और ये मेरा नंबर है, ये अपनी एप्लीकेशन है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल द बेस्ट।